सलाम वालेकुम, लास्ट लेक्चर को कर्टिग्यू करेंगे वही सीम चीज है, बस क्यूब रूट है इसको equation 1 suppose करेंगे let t is equal to वो function जिसके पर whole power होती है उसको हम t suppose करते हैं इसकी value हमें चाहिए होती है तो इसकी value हम derivative से अखस करते हैं हमने derivative लिया x2 का derivative 2x और x का 1 आएगा अब देख सकते हैं कि dt बराबर आया 2x प्लस 1 इंटू dx बात वही है कि limit का भी convert होना जुरूरी है क्योंकि limit x के बिल, x के साफ से बिल और हमेंचाहिए t के साफ से x को 2 put करेंगे और x को 1 put करेंगे 2 का स्क्वाइर प्लस 2 प्लस 1 इंट हो जाएगा जनाब 7 इंट हो जाएगा 1 का स्क्वाइर प्लस 1 इंट हो जाएगा 3 तब equation 1 को मैं value put करूँगा तो ये चीज ये चीज dt के बराबर और इसको मैं लिख लूँगा cube root of t cube root का मतलब है power 1 upon 3 नहीं है ती असान हो जाएगा सवाल हम करेंगे power में एक add करके 1 upon 3 में जब 1 एड करेंगे तो ये हो जाएगा 4 upon 3 upper limit हमारी 7 और 3 lower limit तो आब इसको अंसर हैगा 3 upon 4 function with upper limit minus function with lower limit इसको solve करना चाहें तो कुछ इस तरीके से कर सकते हैं हम के 7 की power 4 by 3 का मतलब है 7 into 7 into 7 into 7 4 दफा और इसकी power 1 upon 3 3 का pair जो है वो बाहर निकल जाएगा तो यह जाएगा 7 cube root of 7 तो हम इसको लिखेंगे 7 cube root of 7 और इसको लिखेंगे 3 cube root of 3 असर लिखने हैं कई तरीके यहीं छोड़ दें points में निकाले मरज़ी आपकी 6.4 के वो सवालाद और जवाबाद जिसका trigonometric से नहीं बलके अलजबरिक से तालब तो में आपको करवाए नेक्ट क्लास में इन्शालला मैं आपको 6.3 के trigonometric questions कंटिनू करूँगा further more videos के लिए सबस्क्राइब कीजिए मेरे चैनल सर एहसन अब्दूल्ला पटेजिए